हनुमानपुर के रेलवे स्टेशन पे इमली और वीर दोनों पति पत्नी भिखारी थे, इसलिए दोनों भीख मांगकर अपना गुजारा चला रहे थे। वीर कभी कभी रेलवे स्टेशन पे भीख मांगने जाता था तो इमली कभी कभी बस स्टेशन पे भीख मांगने जाती थी। ऐसे ही दोनों का जीवन कट रहा होता है। जब एक दिन वीर रेलवे स्टेशन पे भीख मांगने जा रहा होता है, तभी उसके पास से एक लड़की गुजरती है और उस लड़की के हाथ में एक बैग होता है जो कि वहीं पे गिर जाता है और वो लड़की वहाँ से चली जाती है। वीर की नज़र उस पैसों से भरे हुए बैग के ऊपर पड़ती है। वीर चुपके से उस बैग को लेता है और वहाँ से चला जाता है और घर पर आके इमली से कहता है, सुनती हो जी, आज तो कमाल ही हो गया, मुझे आज पैसों से भरा हुआ एक बैग मिला, अब हमें भीख मांगने की जरूरत नहीं है, हम भी पैसे वाले बन गए। तभी इमली कहती है, अरे जी ये आपने अच्छा नहीं किया, हमें किसी के भी पैसे नहीं लेने चाहिए, हम भीख मांग कर ही खुश है, भगवान हमें अच्छा खासा दो वक्त की रोटी देता है, फिर हम किसका पैसा क्यों चुराए, ये अच्छी बात नहीं है। ये बैग जिसका है कल सुबह जाकर हम उसे रेलवे स्टेशन पे देकर आएंगे, हमें पैसों की ज़रूरत नहीं है, वैसे भी भगवान हमें अच्छा खासा पैसा देता है, हम भीख मांग कर ही खुश है। फिर अगले दिन जैसे ही सुबह हो जाती है, वीर और इमली रेलवे स्टेशन पर चले जाते हैं और उस लड़की को ढूंढकर उसका बैग उसे लौटा देते हैं। फिर वो लड़की कहती है, अरे जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, ये मेरे माँ की दवाई के लिए पैसे थे, अच्छा हुआ आपने लौटा दिया, वरना मेरी माँ मर जाती, आपका लाख लाख शुक्रिया। फिर वीर और इमली बहुत ही ज़्यादा खुश होकर दोनों वहाँ से चले जाते हैं।